Hello friends, welcome to my channel lawbites 906। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं company law का एक case law, in re Jon Beauforte 1953 का ये केस है। देखो, किसी भी कंपनी को रन करने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिनमें चीज़ें लिखी होती हैं कि कंपनी किस तरीके का बिजनेस कर सकती है, क्या उसकी पावर्स हैं। उसमें से एक है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और दूसरा होता है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है उसके अंदर ऑब्जेक्ट लिखे होते हैं कि किस ऑब्जेक्ट्स के ऊपर कंपनी जो है वो बिजनेस करेगी। अब ऐसा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट या ऐसा कोई भी काम कंपनी करती है जो कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में जो ऑब्जेक्ट क्लोज है उसके अकॉर्डिंग नहीं है, तो वो सारे क्या हो जाएंगे, अल्ट्रा वायर हो जाएंगे और कंपनी की कैपेसिटी से बाहर की चीज़ें हैं, वो कंपनी उन पे काम नहीं कर सकती है। आप company law 2013 का अग-, अगर सेक्शन 399 पढ़ोगे तो उस सेक्शन में लिखा है inspection, production and evidence of document kept by the registrar. तो ऐ-, ऐसे सारे डॉक्यूमेंट्स का आप इन्फेक्शन, इंस्पेक्शन कर सकते हो जो कि रजिस्ट्रार के पास रखे हुए हैं। कोई भी एनी पर्सन में, उसमें लिखा है एनी पर्सन में, कोई भी पर्सन उनका इंस्पेक्शन कर सकता है और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन उनमें से एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है। अब इस केस में होता क्या है, जो ये कंपनी है ये एक बिजनेस में एंगेज हो जाती है, वेनीड पैनल के बिजनेस में। उसके लिए एक फैक्ट्री इरेक्ट करती है, फैक्ट्री बनवाती है ब्रिस्टन के अंदर। अब फैक्ट्री जब बनवा रही है तो उसने कुछ पार्टीज के साथ में कॉन्ट्रैक्ट किया। उसमें से तीन पार्टीज ये हैं। पहली है जो बिल्डर है जिसने ये फैक्ट्री बनाई थी, दूसरी है जिसने वेनीड जो मटेरियल वगैरह था उस वो सब सप्लाई किया था, तीसरा है जिसने फ्यूल, अगर आप कोई फैक्ट्री रन कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपको फ्यूल एनर्जी की तो ज़रूरत पड़ेगी, तीसरा जिसने फ्यूल प्रोवाइड किया था। <clears throat> वनीड पैनल्स होते क्या हैं, जो लकड़ी के कार्डबोर्ड वगैरह होते हैं ना, जिससे टेबल कुर्सी चेयर में ये सब बनती हैं, अलमारी वगैरह बनती हैं, बेड बनते हैं, ये इनको बोलते हैं वनीड पैनल्स। उसी से ही काट पीट के ये सब चीज़ें बनाई जाती हैं। अब होता क्या है, इनकी पेमेंट ड्यू थी और उसी दौरान कंपनी जो है कंपलसरी लिक्विडेशन में चली जाती है। कंप-, कंपनी का इंसॉल्वेंसी हो गया था और उसके लिए फिर लिक्विडेटर जो है वो अपॉइंट किया गया, तो कंपनी जो है कंपलसरी लिक्विडेशन में चली जाती है। अब लिक्विडेटर ने इन सब के जो तीनों ये फर्म्स थी, तीनों जो पार्टीज थी, इनके पैसे देने से मना कर दिया, ये कहते हुए कि जो आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है इस कंपनी के साथ में वो क्या है, अल्ट्रा वायर है, कंपनी की जो कैपेसिटीज़ हैं उनके बियॉन्ड है, क्योंकि मेमोरेंडम एसोसिएशन में ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है कि वो वनीड पैनल्स बना सकती है। एक लुक हम ले लेते हैं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के आपको ये फैक्ट केस में, उसमें पेपर में लिखने नहीं है, सिर्फ और सिर्फ केस अच्छे से समझ में आ जाए इसलिए है। इस कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में तीन क्लोज लिखी हुई थी, जिसमें से ए है जो बोलती है कि to carry on business of costumes, gowns, robes, dress, tailor, silk makers, ये सब चीज़ें, क्लोथ वगैरह, लिंजरिंग वगैरह, perfume, flowers, artificial and natural, ये इस तरीके के बिजनेस में वो कंपनी क्या कर सकती है, एंगेज कर सकती है। दूसरी क्लोज में क्या लिखा है, अगर जो बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनको लगता है कि ये कंपनी के लिए बेनिफिशियल रहेगा, ऐसा कोई भी बिजनेस जो इन सारी चीज़ों के रिगार्डिंग है, इनका एंसिलरी है, मतलब इनको सपोर्ट करने वाला है, ऐसा कोई भी बिजनेस जो है वो भी कैरी ऑन कर सकती है कंपनी। दूसरा कौन सा, कोई भी, ये थर्ड क्लोज में क्या है, कोई भी ऐसा चीज़ जो कि इंसिडेंटल है, आप सपोज करो कि ये फ्लावर्स वगैरह का बिजनेस कर रहे हो, परफ्यूम वगैरह का बिजनेस कर रहे हो, उसी दौरान उसी चीज़ के रिगार्डिंग कोई भी दूसरी चीज़ है जो कि इनकी इंसिडेंटल है, वो भी क्या कर सकती है कंपनी, कैरी ऑन कर सकती है। आपने जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है ये पढ़ के लगा होगा कि वनीड पैनल जो है ऐसा कोई भी टर्म इसके अंदर लिखा हुआ नहीं है। केस इंटरेस्टिंग मोड तब लेता है जब जो कंपनी थी, ये वाली कंपनी जो थी इन रे Jon Beauforte जो कंपनी थी, वो इन तीनों पार्टीज के साथ में एक जो कंसेंट डिक्री है कोर्ट से वो ले लेती है। कंसेंट डिक्री का मतलब क्या है कि एक तरीके का एग्रीमेंट उन लोगों के साथ में कर लेती है कि हम आपके पैसे जो हैं चुका देंगे इंस्टॉलमेंट्स में। अब जो कंसेंट डिक्री थी वो इस चीज़ को तो डिस्कस ही नहीं कर रही थी कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अकॉर्डिंग ये चीज़ें जो हैं वो अल्ट्रा वायर हैं। उसने जो कंसेंट डिक्री पास की थी कोर्ट ने, वो ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए कही थी कि जो कॉन्ट्रैक्ट है वो क्या है, इंट्रा वायर है। तो इन फैक्ट्स के बैकग्राउंड में दो लीगल क्वेश्चंस अमर्ज होते हैं। पहला क्या, whether company can be held liable for the डेप्ट taken for the ultra vires act. क्या कंपनी को लाइबल ठहराया जा सकता है उस डेप्ट के लिए जो उसने अल्ट्रा वायर एक्ट करने के लिए लिया है। और दूसरा क्या, डज कंसेंटेड डिक्री और judgement make a ultra vires act intra vires. अब कोर्ट ने ये बोल दिया कि आपने पैसे चुकाने हैं, लेकिन उस वो जो कॉन्ट्रैक्ट हो रखा था वो अल्ट्रा वायर था। क्या कोर्ट की डिक्री की वजह से, कंसेंटेड डिक्री की वजह से जो कंपनी काम नहीं कर सकती थी, क्या अब वो कर सकती है? क्या वो जो इनकैपेसिटी थी कंपनी की वो अब डिजोल्व हो गई? क्या जो कंसेंटेड डिक्री है वो इनवॉयलेबल है, मतलब उसको पार्टीज जो हैं उसके ऊपर बाइंडिंग फोर्स होगा उस डिक्री का। ये दो लीगल इशू इसके अंदर अमर्ज होते हैं। कोर्ट की ऑब्जर्वेशन देखते हैं इसमें। Deciding on the question of consent judgment और decree, the court held that in the case of ultra vires contract, no judgment founded on it is inviolable unless it is embodied a decision of a court on the issue of ultra vires.
कोर्ट ने क्या कहा कि कोई भी ऐसी जजमेंट या डिक्री जो है जो अल्ट्रावायर कॉन्ट्रैक्ट के रिगार्डिंग आई है वो इनवॉयलेबल इनवॉयलेबल तभी होगी जब कोर्ट ने ये मैटर डिसाइड किया हो किस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि क्या वो एक्ट जो है अल्ट्रावायर है या नहीं है। अगर तो कोई ऐसी डिक्री आती है तो तो वो लागू होगी, अदरवाइज वो बाइंडिंग फोर्स नहीं होगी। कम जो पार्टीज जो हैं वो उसको वॉयलेट कर सकते हैं उस डिक्री को। क्योंकि इस केस में क्या किया था, कंपनी ने कंसेंटेड डिक्री तो पास करवा ली और बाद में उसने पहली इंस्टॉलमेंट देने से मना कर दिया। तो एक तरीके से इसने क्या किया, जो जजमेंट थी उसका वॉयलेशन किया। Court further emphasize that if the company is not authorise to perform a certain act, अब कंपनी जो है सपोज करो ये वनीड पैनल बनाने के लिए ऑथराइज नहीं थी, तो एक consent judgment from the company does not make it valid. भले ही कोर्ट में जा कर के कंपनी ये कह दे कि हम ये जो है परफॉर्म करना चाहते हैं कॉन्ट्रैक्ट, तब भी वो वैलिड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वो कंपनी की कैपेसिटी के बियॉन्ड की बात है। अब आपको ये सोच के हैरानी हो रही होगी जब कंपनी खुद चाह रही है कि हम परफॉर्म कर सकते हैं या फिर उसके पैसे हम लौटाना चाहते हैं, तो कोर्ट क्यों मना कर रहा है? देखो इस केस में क्या हुआ था, लिक्विडेटर जो है वो अपॉइंट किया गया था लिक्विडेशन के लिए। कंपनी जो इंसॉल्वेंट हो गई थी और उसके लिए कंपनी की जो प्रॉपर्टीज है वो बेच करके कर्जा चुकाया जा रहा था। तो लिक्विडेटर उनका कर्जा पहले चुकाएगा ना जो, जो लीगली ऑथराइज्ड पर्सन्स है, जिन्होंने सच में कॉन्ट्रैक्ट जो है इंट्रावायर था, जिनका पहले कर्जा उनका चुकाया जाएगा। अब सारा पैसा इनका कर्जा चुकाने में अल्ट्रावायर एक्ट इन्होंने कर रखा है और इनका कर्जा चुकाने में अगर वो पैसा पूरा ख़त्म हो जाएगा तो बाकी सबका कैसे चुकाया जाएगा। So the court clarified that a company cannot simply agree in the court to do something beyond its legal power. Court also mentioned that the company's public document, I already told you that according to section 399, जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है और कोई भी पर्सन जो है उसको पढ़ सकता है। और वो क्या करता है, एक कंस्ट्रक्टिव नोटिस सर्व करता है। जो भी पर्सन, मैं एक इंडिविजुअल हूँ, मैं किसी कंपनी के साथ में कोई कॉन्ट्रैक्ट एस्टेब्लिश करता हूँ और बाद में मेरे को पता चलता है कि वो अल्ट्रावायर है, तो मैं उसको कोर्ट में जाके इन्फोर्स नहीं करवा सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास कंस्ट्रक्टिव नोटिस था। मुझे वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो है वो पहले पढ़ना चाहिए था कॉन्ट्रैक्ट करने से।
And if a debt is outside the company's intended scope, the company is not responsible for it. और अगर कोई भी ऐसा डेप्ट लिया है कंपनी ने जो कि अल्ट्रा वायर एक्ट के अंदर लगा दिया उसने पैसा, तो कंपनी, अ, उस डेप्ट को चुकाने के लिए लायबल नहीं ठहराई जा सकती है। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि जिसने जो कॉन्ट्रैक्ट किया है, सपोज मैंने किसी कंपनी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट किया और वो अल्ट्रा वायर निकल गया, तो ऐसा नहीं है कि मेरे पास कोई और रिलीफ नहीं है, मेरे पास बहुत सारी और अदर रिलीफ हो सकती हैं। हो सकता है कि कोर्ट जो है उन मेंबर्स को जो है पर्सनली, डायरेक्टर्स जो है उनको पर्सनली लाइबल ठहराए और उनसे पैसा रिकवर करे, लेकिन कंपनी से वो पैसा रिकवर नहीं कर सकती हैं। तो इस केस का जिस्ट अगर मैं बताऊं तो तीन लाइंस में बताना चाहूँगा। पहली चीज़ क्या है कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो एक कंस्ट्रक्टिव नोटिस होता है, उसको पढ़ना चाहिए। दूसरी चीज़ क्या है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की ऑब्जेक्ट क्लोज में अगर कोई चीज़ नहीं लिखी है तो अगर चाहे सारे के सारे शेयर होल्डर, सारे के सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मिलकर भी अगर रिजोल्यूशन पास करेंगे कि ये एक्स काम जो है कंपनी को करना चाहिए और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में एक्स काम, एक्स जो ये ऑब्जेक्ट के अंदर नहीं लिखा है, तो इसको नहीं कर सकती कंपनी। और तीसरी चीज़ क्या है, भले ही कोर्ट भी कंसेंटेड डिक्री पास कर दे तब भी कंपनी उस काम को नहीं कर सकती है। I hope आपको ये केस ज़रूर समझ में आया होगा। इसकी जो पीडीएफ आप मेरे telegram channel से डाउनलोड कर सकते हो। telegram channel का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Also you can search my Telegram channel by name lawbites906. If you haven't subscribe to my channel, please subscribe to it. Thank you so much.